नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो इस सेशन में हम लोग अगस्त के Current affairs का फोर्थ पार्ट देखेंगे, जिसमें हम लोग 156 से स्टार्ट करेंगे। इसके पहले के तीन पार्ट ऑलरेडी अपलोड हैं, जिसमें अगस्त का जो है पार्ट और उसके पहले जुलाई के मैंने किए थे। जो लोग नए हैं चैनल पर, अगर उनको ये नहीं पता है कि मैंने जनवरी से जुलाई तक का पूरा एक जो है कंबाइंड वीडियो बनाया था, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो रिवीजन के लिए आप उसको देख सकते हैं। You current affairs वाली प्लेलिस्ट में वो अवेलेबल है। साथ ही यूपी Current affairs का भी इसी तरह से जनवरी से जुलाई तक का पूरा एक कंबाइंड वीडियो भी आपको Current affairs वाली प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसको देख सकते हैं और अलग-अलग वीडियोस आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आज का हम स्टार्ट करते हैं। 4 जून को भारत सरकार द्वारा घोषित राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति 2018 को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? राजस्थान। ये नीति 4 जून को घोषित हुई थी, लेकिन अभी हाल ही में राजस्थान सरकार द्वारा इसको सबसे पहले लागू किया गया है। वह राज्य जिसने आर्म लाइसेंस यानी शस्त्रों के लाइसेंस जारी करने और उसका रिन्यूअल करने के समय पूर्व सैनिकों तथा वरिष्ठ नागरिकों को डोप टेस्ट की अनिवार्यता से छूट प्रदान की है, पंजाब सरकार द्वारा ये किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मत्स्य पालक कल्याण कोष के लिए वर्तमान वित्तीय वर्ष में कितनी राशि का प्राविधान किया गया है? 25 करोड़ की राशि का प्राविधान किया गया है। लेखक रामपद चौधरी, इनका हाल ही में निधन हुआ है। वे किस भाषा या साहित्य के लेखक थे? तो वे बांग्ला भाषी लेखक थे। पूर्वोत्तर के तीन राज्य जो एचआईवी हॉटस्पॉट बनकर उभरे हैं, तो एचआईवी हॉटस्पॉट का मतलब कि वहाँ पर जो है एकदम से एचआईवी के केसेस ज़्यादा खोजे जा रहे हैं, एड्स वाले जो है मरीज ज़्यादा मिल रहे हैं। तो ये तीन राज्य हैं, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। ये, ये जो है एचआईवी हॉटस्पॉट बनकर उभरे हैं। आर्थिक अपराधों की रोकथाम के लिए हाल ही में लोकसभा द्वारा एक विधेयक पारित किया गया है, जो है आर्थिक भगोड़ा अपराधी विधेयक 2018। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण ने हरिद्वार से उन्नाव के बीच गंगा किनारे कितने मीटर तक की दूरी को नो डेवलपमेंट जोन घोषित किया है? यानी गंगा का जो तट है उस वो 100 मीटर तक दोनों तरफ नो डेवलपमेंट जोन होगा और उसमें जो है कोई भी निर्माण कार्य करने की अनुमति किसी को भी नहीं दी जाएगी। प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्र को समर्पित किया गया है अभी हाल ही में बाण सागर परियोजना। ये कहाँ पर स्थित है? ये मिर्जापुर में स्थित है, उत्तर प्रदेश के। खानों और खनिजों पर चौथा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2018 कहाँ पर संपन्न हुआ? इंदौर में संपन्न हुआ। कारोबार सुगमता रैंकिंग में प्रथम स्थान प्राप्त किया है आंध्र प्रदेश ने और द्वितीय स्थान इस, इस मामले में मिला है तेलंगाना को।
नए भारत के लिए डेटा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन अभी हाल ही में हुआ है नई दिल्ली में। केंद्र सरकार द्वारा घोषित सार्वजनिक क्षेत्र के तीन शैक्षणिक संस्थान जिनको उस उत्कृष्टता के संस्थान घोषित किया गया है, यहाँ लिखना छूट गया है, तो इनको उत्कृष्ट संस्थान जो है घोषित किया गया है। ये तीनों हैं भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु, आईआईटी मुंबई और आईआईटी दिल्ली को। इसके अलावा छः प्राइवेट सेक्टर के भी जो है संस्थानों को इसमें शामिल किया गया है। नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिलों की पहली डेल्टा रैंकिंग में देश में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाला जिला कौन सा है? दाहोद, ये गुजरात का जिला है। हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया स्थल कौन सा है? तो मुंबई के विक्टोरियन गोथिक और आर्ट डेको इस इंस ब्लेस, ये जो है दोनों इमारतें हैं पूर्व अट्ठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी की, इनको जो है यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। मिशन प्रमुखों का नवा सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? नई दिल्ली में। और इसकी थीम क्या थी? अभूतपूर्व संपर्क, असाधारण सफलताएं। छठवां विश्व शहर शिखर सम्मेलन 2018 कहाँ पर आयोजित किया गया? सिंगापुर में। और इसकी थीम थी रहने योग्य एवं टिकाऊ शहर, नवाचार तथा सहयोग के माध्यम से भविष्य को अपनाना। अब कुछ प्रमुख सूचकांक देख लेते हैं जो 2018 के हैं, उसको मैंने एक साथ कंबाइंड इसीलिए यहाँ लिख दिया है। तो वैश्विक नवाचार सूचकांक 2018, इसमें भारत का स्थान 57th है, यानी सत्तावनवां स्थान है, और इसमें शीर्ष देश है स्विट्जरलैंड। इसी प्रकार से वैश्विक शांति सूचकांक 2018, इसमें भारत का स्थान 136वां है और न्यूजीलैंड इसमें शीर्ष देश है। एशिया पावर इंडेक्स 2018, इस सूचकांक में भारत का चौथा स्थान है और इसमें यूएसए यानी अमेरिका पहले स्थान पर है। <clears throat> विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2018, भारत का स्थान 138वां है और नॉर्वे इसमें पहला देश है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2018, इसमें 130वीं पोजीशन है भारत की और हांगकांग शीर्ष देश है। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट, इस इंडेक्स में भारत का 133वां स्थान है और फिनलैंड इसमें प्रथम स्थान पर है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2018, इसमें भारत को 44वां स्थान मिला है और यूएसए इसमें पहले स्थान पर है। पर्यावरण निष्पादन सूचकांक 2018, 177वां स्थान भारत का है और स्विट्जरलैंड इसमें प्रथम स्थान पर है। वैश्विक प्रतिभा इस प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2018, इसमें भारत का स्थान इक्यासीवां है और स्विट्जरलैंड पहले नंबर पर है।
अगला सूचकांक है समावेशी विकास सूचकांक 2018 का। इसमें बासठवां स्थान भारत का है और नॉर्वे इसमें पहला देश है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2018, इसमें भारत का चौदहवां स्थान है और स्वीडन इसमें पहले नंबर पे है। डूइंग बिजनेस इंडेक्स 2018, भारत को इसमें सवा स्थान प्राप्त हुआ है और न्यूजीलैंड इसमें पहले स्थान पर है। एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक यानी ए आई आई बी के संचालक मंडल की तीसरी वार्षिक बैठक अभी हाल ही में कहां पर हुई है? मुंबई में आयोजित हुई है। फॉर्चून पत्रिका द्वारा अभी हाल ही में जारी की गई है 40 अंडर 40, ये 40 साल के अंदर 40 धनवान या प्रभावशाली व्यक्तियों की सूची होती है। इसमें शीर्ष स्थान मिला है दो लोगों को, केविन स्ट्रॉसॉम और मार्क जुकरबर्ग। केविन जो हैं ये इंस्टाग्राम के सह संस्थापक हैं और सीईओ हैं। मार्क जुकरबर्ग के बारे में आप सभी लोग जानते हैं कि ये फेसबुक के संस्थापक हैं। आई आईएमएफ द्वारा हाल ही में प्रकाशित विश्व आर्थिक दृष्टिकोण अद्यतन जुलाई 2018, इसके अनुसार 2017 में भारत की वृद्धि दर बताई गई है 6.7 परसेंट, दो हज़ार अठारह के लिए अनुमान बताया गया है 7.3 परसेंट और 2019 के लिए अनुमान बताया गया है 7.5 परसेंट। ई एल ए क्या है? एस बी आई कार्ड द्वारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित वर्चुअल असिस्टेंस यानी आभासी सहायक है ये, और इसका पूरा नाम है electronic live assistance. SBI card जो है क्रेडिट कार्ड उपलब्ध कराने वाली भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है। केंद्रीय रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा चेन्नई में भारतीय सेना को मुख्य युद्धक टैंक सौंपे गए हैं। इनका नाम है टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी। रिमपैक 2018 सैन्याभ्यास का आयोजन हुआ है हवाई द्वीप और दक्षिणी कैलिफोर्निया जो यूएसए के हैं, और इसमें भारत समेत 26 देशों की सेनाओं ने प्रतिभाग किया गया है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी के नए अध्यक्ष चुने गए हैं न्यायमूर्ति आदर्श कुमार गोयल। विश्व के सबसे ऊंचे सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत ओजस डेल सलाडो पर चढ़ाई करने वाले दूसरे भारतीय पर्वतारोही होने का गर्व प्राप्त किया है सत्यरूप सिद्धांत ने। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण यानी सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष चुने गए हैं न्यायमूर्ति एल नरसिम्हा रेड्डी। महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान के स्थायी परिसर का अभी हाल ही में शिलान्यास किया गया है मोहाली पंजाब में।
ICC cricket hall of fame 2018 में शामिल किए गए हैं राहुल द्रविड़। 19वां आईफा अवार्ड 2018, इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है तुम्हारी सुलू को। फेमिना मिस इंडिया 2018 बनी है अनुकृति व्यास, ये तमिलनाडु की जो है रहने वाली हैं। दुग्गर जल विद्युत परियोजना जिसका हाल ही में अनावरण हुआ है, ये चिनाब नदी पर स्थित है, चंबा जिला हिमाचल प्रदेश में स्थित है। गांडीव परियोजना जो 10 से 16 वर्ष के प्रतिभाशाली छात्रों को कोचिंग व अन्य जो है सुविधाएं उपलब्ध कराने के संबंध में है, ये प्रारंभ की गई है आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा। मुंडका बहादुरगढ़ मेट्रो लाइन जो प्रस्तावित है, जो जिस पे काम चल रहा है, ये नई दिल्ली व हरियाणा को आपस में जोड़ेगी। गोपाबंधु संवादिका स्वास्थ्य बीमा योजना, ये कार्यकारी पत्रकारों के लिए है एक बीमा योजना जो उड़ीसा सरकार की योजना है। 116वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2019 कहाँ आयोजित की जाएगी? जालंधर में, और इसकी थीम है भविष्य का भारत, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। आयुष राष्ट्रीय संस्थाओं के प्रमुखों का सम्मेलन 2018 में हाल ही में आयोजित हुआ नई दिल्ली में। आपदा जोखिम में कमी पर एशियाई मंत्री स्तरीय सम्मेलन 2018 आयोजित हुआ उलान बटोर, जो कि मंगोलिया में स्थित है। गैर लौह खनिजों और धातुओं पर 22वां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2018 इसका आयोजन हुआ रांची झारखंड में। 18वें अंतर्राष्ट्रीय आईसीटी सम्मेलन 2018 का आयोजन हुआ काठमांडू नेपाल में। भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषाएं अभी जो है रजिस्ट्रार जनगणना आयुक्त द्वारा जो है भारत सरकार द्वारा जो है एक आंकड़ा जारी किया गया हाल ही में, तो उसमें बताया गया है कि कौन सी भाषा बोलने वाले लोगों का कितना प्रतिशत है भारत में। तो हमेशा की तरह हिंदी प्रथम पर है, तैंतालीस पॉइंट तिरसठ परसेंट लोग इसको बोलते हैं। बंगाली भाषा द्वितीय स्थान पे है, इसको आठ पॉइंट जीरो तीन परसेंट लोग बोलते हैं। लेकिन तेलुगु पहले क्या थी, तीसरे स्थान पे थी, जो अब चौथे स्थान पर आ गई है। और मराठी ने तीसरा स्थान प्राप्त कर लिया है छः दशमलव आठ छः परसेंट के साथ। और तमिलनाडु पाँच दशमलव सात जीरो परसेंट जो है यहाँ पर <clears throat> Tamil Nadu सॉरी तमिल भाषा बोली जाती है। और जो अनुसूचित भाषाएं हैं उसमें सबसे कम भाषा जो है बोलने वाले लोग संस्कृत हैं। 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं Balbir Singh Chauhan. Nutrify India now app, ये मोबाइल ऐप है जो राष्ट्रीय पोषण संस्थान हैदराबाद द्वारा विकसित किया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा अभी हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसका नाम है राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रोफाइल रिपोर्ट 2018। इसके अनुसार भारत में स्वास्थ्य क्षेत्र में जीडीपी का कितना प्रतिशत हिस्सा खर्च किया जाता है? एक दशमलव जीरो दो परसेंट स्वास्थ्य क्षेत्र में खर्च किया जाता है।
और भारत में ग्यारह हज़ार बयासी लोगों पर एक एलोपैथिक डॉक्टर उपलब्ध है और ये संख्या बिहार में न्यूनतम है, जहां अट्ठाईस हज़ार तीन सौ इक्यानवे लोगों पर मात्र एक एलोपैथिक डॉक्टर उपलब्ध है। और न्यूनतम में दूसरा स्थान है उत्तर प्रदेश का, जहां पर उन्नीस हज़ार नौ सौ बासठ लोगों पर एक एलोपैथिक डॉक्टर उपलब्ध है। और सबसे शीर्ष देश में स्थान है दिल्ली का, जहां दो हज़ार दो सौ तीन व्यक्तियों पर एक एलोपैथिक डॉक्टर उपलब्ध है। खोए हुए बच्चों का पता लगाने के लिए रीयूनाइट मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है, जिसका विकास किया है एक दो एनजीओ हैं, एक का नाम है बचपन बचाओ आंदोलन और दूसरी है कैपी जेमिनी। इनके द्वारा मिलकर जो है रीयूनाइट ऐप जो है बनाया गया है। वैश्विक दासता सूचकांक 2018 ये मानवाधिकार संगठन वॉक फ्री फाउंडेशन द्वारा जारी किया गया है। इसमें शीर्ष देश उत्तर कोरिया है, लेकिन शीर्ष का मतलब ये निगेटिव सेंस में है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा दास, दासता जो है व्याप्त है। भारत का स्थान इस स्थान इसमें तिरपनवां है और सबसे कम दासता यानी निम्न निम्न स्तर पर कौन सा है, जापान है, जिसका एक सौ सड़सठवां स्थान इसमें दिया गया है इस रिपोर्ट में। नाटो यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की उनतीसवीं शिखर बैठक आयोजित हुई ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ये और एक और इसमें जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पूछा जा सकता है कि मैसेडोनिया नाटो का तीसवां सदस्य देश बन जाएगा। इसके द्वारा जो है औपचारिक रूप से जो है घोषणा कर दी गई है, लेकिन अभी जो है नाटो द्वारा जो है फाइनल स्वीकृति जो है प्राप्त होना बाकी है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने चार्ट पार्ट में अगस्त का पूरा Current affairs कवर कर लिया है। अब आगे बारी है सितंबर की, तो उसको भी स्टार्ट करेंगे। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।